नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है vijay kumar, आप देख रहे हैं comics Pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, bankelal की इस हंसते और मज़ेदार कॉमिक्स को शुरू करते हैं, जिसका नाम है Divya sundari। आप देख सकते हैं इसका खबर पृष्ठ जो कि कुछ इस तरह का है, देख सकते हैं। राजा विक्रम सिंह को हो गया था कोई भयानक रोग। हाय हाय, मर गया बांके, मर गया रानी स्वर्णलता। मर गया नहीं, मर गई रानी स्वर्णलता कहिए महाराज। वाह, आपका हिंदी व्याकरण कितना खराब है। और बांके और रानी स्वर्णलता जी मरे कहाँ हैं? वो तो आपके सामने ही जिंदा खड़े हैं। मर गया से मेरा मतलब स्वयं से है कमबख्त, मुझे ठीक होने दे। विशालगढ़ के सबसे तेज दौड़ने वाले घोड़े की रकाब में तेरी टांग को बंधवाकर पूरे राजमहल के, पूरे राज मैदान के बीस चक्कर लगवाऊंगा। घुर्र। क्षमा महाराज, क्षमा चाहिए महाराज, मुझे क्षमा चाहिए। क्षमा से मेरा मतलब दासी क्षमा से है, पर मोटा समझे तब ना। बोलो, गंभीर समय में भी वाक्यों का सही अर्थ समझने के बावजूद गलत समझने का ढोंग करने की क्षमता रखने वाले सेनापति मरखब की जय। धक्का कौन मार रहा है बे? हटो भाई हटो, मैं यहाँ का राजवैद्य हूँ, थोड़ा भाव मुझे भी दिया करो। आखिर बीमारी का इलाज तो मैं ही करूँगा ना। क्या ज़रूरत है इलाज करने की? कितनी अच्छी तो लग रही है मोटे की चीखें। मैं विशालगढ़ का भावी सम्राट bankelal आज नगर के सारे वैद्यों की छुट्टी घोषित करता हूँ। महाराज, क्या सिर में दर्द होता है? टांगों में कपकपी होती है? हाँ हाँ। महाराज का सिर तो पूरा खाली है। महाराज, वैद्य जी का टांगों से मतलब कमर के नीचे दो खंबे खड़े हैं ना, उनसे है। भूल तो नहीं हो गई ना? बरसों से आपने अपनी टांगें नहीं देखी अपनी बढ़ी हुई तोंद की वजह से। पूरे शरीर में खुजली। हाँ, खुजली वाले कुत्ते को तो जंगल में छोड़ आते हैं, मोटे को भी क्यों ना। आंखों में सूजन। हाँ, मेढक की आंख निकाल कर लगा दो। <laughs> जीभ खुरदुरी लग रही है। हाँ, नागफनी के पौधे को उगने के लिए इससे अच्छी, इससे अच्छी जगह नहीं मिली। <laughs> राजवैद्य विभिन्न लक्षणों के बारे में पूछता रहा, उत्तर एक ही, हाँ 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 भाई हाँ, मैंने पता लगा लिया है, महाराज को दमगू रोग है। बोलो, जिस रोग का किसी ने नाम भी ना सुना हो उसे भी झट से पहचाने जाने वाले हमारे अति प्रतिभाशाली राजवैद्य की जय। ये मत कहिएगा राजवैद्य जी कि ये रोग लाइलाज और प्राणघातक है। मैं जब भी नई चूड़ियाँ खरीदती हूँ तभी आप किसी ना किसी बीमारी के चपेट में क्यों आ जाते हैं? मेरी खुशी नहीं देखी जाती आ क्या आपसे?
मेरी खुशी देखी नहीं जाती क्या आपसे? ये रोग ना तो प्राणघातक है और ना ही लाइलाज। इसके दो इलाज हैं। पहला इलाज है किसी दूसरे दमगो रोगी के मृत शरीर के गले की हड्डी का चूड़ा बनाकर काढ़ा के साथ मिलाकर इन्हें पिलाया जाए। महाराज को बचाने के लिए किसी निर्दोष दमगो रोगी को थोड़े ही मारा जाएगा, जनता विद्रोह कर देगी। क्या वाक्य तो पूरा करने दे महाराज, हम किसी भी कीमत पर महाराज को मरने नहीं देंगे। आप दूसरा इलाज बताइए राजवैद्य जी। <laughs> दूसरा इलाज है टेंपू के फलों को बंदरों से जूठा करवाया जाए और महाराज को उनका काढ़ा पिला और महाराज को उनका काढ़ा बनाकर पिलाया जाए। बंदर ना मिले तो बाकेलाल का जूठा चलेगा ना? न, न, ना सेनापति, पुण्य कमाने में तुम हमेशा हाथ खींच लेते हो, इस बार जूठा तुम्हारा ही होगा। पहले हमें फल तो जंगल से लाना पड़ेगा ना। बाकेलाल और सेनापति, तुम में से फल कौन लाएगा? महामंत्री जी, मेरे ज्योतिषी ने कहा है यदि आज मुझ पर जंगल की थोड़ी सी भी छांव पड़ी तो मेरा विवाह नहीं होगा। यदि महाराज दासी क्षमा से मेरा विवाह करते तो मैं जंगल जाकर फल लाने के लिए तैयार हूँ। इसे कहते हैं चित भी मेरी पट भी मेरी। क्षमा की ज़िंदगी बर्बाद करने के लिए भगवान भी हमें क्षमा नहीं करेंगे। फल लाना है मेरा प्यारा बाकी ही जाएगा। क्यों नहीं महाराज, मैंने ठेका तो ले रख मैंने ठेका जो ले रखा है आपका। लेकिन राजवैद्य जी, मैं टिम्पू के फल को पहचानूंगा कैसे? मैं बता देता हूँ उसकी पहचान। मोटा कितना नादान है, ना क्षमादान करता है और ना क्षमा का कन्यादान करता है। टेम्पू के फल सेव जैसे दिखेंगे, पर इनका रंग गहरा नीला होगा, इसमें काले काले धब्बे होंगे। ये फल बहुत ही दुर्लभ है, लेकिन सौभाग्य से ये वृक्ष विशालगढ़ के जंगलों में पाया जाता है। अच्छा, किसके सौभाग्य से? मेरे लिए तो ये दुर्भाग्य की बात है। चलो कोई बात नहीं, जब मोटा मरेगा तो उसकी चिता मैं उसी वृक्ष की लकड़ियों से जलवाऊंगा। <laughs> बाकेलाल, तुम इतने प्रसन्न होकर बंदर की तरह दांत क्यों दिखा रहे हो? मैं तो ये सोचकर प्रसन्न हो रहा था कि चलो ये वृक्ष विशालगढ़ में तो पाया जाता है, वरना महाराज का क्या होता। <laughs> अच्छा, मैंने समझा कि तुम बंदर बनने का अभ्यास कर रहे हो। इस तरह बाकेलाल को निकलना पड़ा फल की तलाश में। बाकेलाल कसम खाकर कह दे कि इस वक्त तुम महाराज के बारे में कुछ उल्टा सीधा नहीं सोच रहा है। फल तो मैं ज़रूर लाऊंगा, पर किसी जहरीले सांप से जूठा करवाने के बाद ही। फिर सांप और बंदर के लार के मिश्रण से मोटा कभी बंदर की तरह उछलेगा तो कभी सांप की तरह फुफकारेगा। मोटे के बारे में बुरा बुरा सोचना मेरा मनपसंद काम है।
बांकेलाल टेंपू के फलों को पहचान कर उनके समीप पहुंचा। ओह, ब्रिज के आसपास तो कटीली झाड़ियां हैं, दूर से ही पत्थर मारकर तोड़ लेता हूँ। बचपन के दिन याद आ गए मुझे। इसी तरह पत्थर मार मार कर अमरूद के फल तोड़ा करता था। मेरे फे, मेरे फेंके पत्थर अमरूद को कम और ब्रिज के पीछे तपस्या कर रहे ऋषि मुनियों को अधिक लगा करते थे। <laughs> भगवान हनुमान भी तो बाल्यकाल में ऋषियों की ऋषियों से शरारत किया करते थे। मैंने किया तो कौन सा पाप कर दिया। बचपन की बात और थी, तब बांकेलाल की फूटी किस्मत उस पर इतनी मेहरबान नहीं रहा करती थी। बांके के फेंके पत्थर जाला के दूसरी ओर ब्रिज के नीचे आराम कर रहे एक दैत्य को। आऊं! क्रोध में आग बबूला होकर उठ खड़ा हुआ दैत्य। दैत्य गुल्लू गा गुल्लू गा गुल्लू के गुल्लू आंख को फोड़ने की हिम्मत कौन कौन करे सेरे पहलवान। दैत्य घूमकर ब्रिज की दूसरी तरफ पहुंचा तो तो तू से वो पहलवान जिसके फेंके पत्थर आकर लगे मुझे। ओह राक्षस भाई, मैंने तो पत्थर को टेम्पू फलों के पास भेजा था ताकि वो फल को आ, आ, आपके पास भेज दे, पर फलों ने पत्थर को आपके पास भेज दिया। अब आप ही फैसला करिए, ये गलती पत्थरों की है या वो फलों की। <laughs> अरे ताऊ, होशियार चौधरी बावला समझे है के मन्ने। ओह, इसके पैरों में गिरकर माफ़ी मांग लेता हूँ, वरना कच्चा चजा वरना कच्चा चबा जाएगा ये मुझे। बांकेलाल जैसे ही आगे बढ़ा, उसका पैर एक उभरे हुए पत्थर से उलझ गया। ओह, देख के चल बे, पत्थर हूँ तो इसका क्या मतलब, ठोकर मारकर ही रहेगा क्या? तभी एक रंग बिरंगी पक्षी वहां आ पहुंची। ओह, जादूगर बाम्बा का जादुई गोला मेरा पीछा कर रहा है, सामने पत्थरों के बीच छिप जाता हूँ। मर गया तू बेटा बाके। आऊं। ओह, दिमाग चकरा गया मेरा। दिमाग क्यों चकरा गया? चोट तो घुटने में लगी थी ना, दोनों ही एक ही जगह पर थे क्या? बस बहुत हो गया। दैत्य गुल्लू का गुल्लू के साथ इतना मजाक आज तक किसी ने भी नहीं किया। राक्षस भाई, ये राक्षस भाई, ये मखौल तो मैं आपके मनोरंजन के लिए कर रहा था, आपको हंसी नहीं आई? दैत्य गुल्लू का गुल्लू के साथ जब कोई मखौल करता है तो उसे हंसी नहीं आती, खून खोल जाता है उसका, और जब खून खोलता है उसका तो वो करता है ये, मर गया हाय। राक्षस के लात खाकर उछला बाके रंग बिरंगे पक्षी के ऊपर जाकर गिरा। ओह ये क्या, ओह बाल बाल बची मैं। तभी एक आग का गोला आ गिरा बाके पर। आ!
ये कैसा आग का गोला है जिसमें बिल्कुल भी उष्मा नहीं है, ये मुझे जला भी नहीं रहा है। पर ये बात मैं जानता हूँ, ये मूर्ख राक्षस का बच्चा नहीं। मूर्ख राक्षस, तूने बाकेलाल को ललकार कर मौत को ललकारा है। देख मेरी मायावी शक्तियाँ, ये आग का गोला तुझे भस्म कर देगा। ओह, अपनी खैरियत चाहता है तो भाग जाए यहाँ से। ओह, इस युवक के पास तो बुद्धि भी है, ये तो आग का गोला फेंकता है। बेटा गुल्लू भाग ले, लेकिन एक सीकिए, एक सीकिए से डर कर, लेकिन एक सीकिए से डर कर भागेगा तो क्या इज्जत रह जाएगी तेरे राक्षसों के बीच। अजी लानत भेजो राक्षसियत को, जिंदा रहे तो इज्जत फिर कभी बचा लेंगे, इतना दिमाग तो है मेरे पास। <laughs> ए बहादुर युवक, मुझे छिपाकर इस जंगल से बाहर ले चलो, वरना बाबा का जादुई गोला मुझे कहीं कैद करना ले। हे है बोलने वाला पक्षी। बाकी ने पक्षी को लिबास में छिपाया और फल लेकर महल की ओर चल पड़ा, लेकिन रास्ते में वो इस महत्वपूर्ण कार्य को अंजाम देना ना भूला था। मोटे मुच्छड़ मनहूस, तेरे रोग का इलाज तो अब वैद्य बांकेलाल करेगा। <laughs> अबे आज तो नागपंचमी नहीं है, फिर उस युवक ने हमारे सामने फल क्यों रखे? वो युवक दांत क्यों दिखा रहा है? कहीं फलों में जहर तो नहीं है? डस डस्सू नाक से भला कोई जहरीला होगा क्या? हिस सांपों से, सांपों से ही जूठा करवाना था तो खुद ही क्यों नहीं कर लिया बाके? आखिर तू भी तो आस्तीन में छिपा सांप है। <laughs> महाराज मैं फल ले आया, सांप, सियार, लोमड़ी, लक्कड़बग्गे, नेवले आदि आदि से झूठा करवा कर। ओह मेरे प्यारा बाके, आखिर फल ले आया। अब क्या करें राजवैद्य जी? फलों को बंदर से जूठा करवाने का इंतजाम करवाइए ताकि महाराज को जल्दी ठीक किया जा सके। वो तो इलाज के बाद ही पता चलेगा। सेनापति मरख सेनापति मरखा फलों को बंदरों से जूठा करवाओ। महामंत्री जी, मैंने बताया था जंगल की छांव मेरे लिए अशुभ है आज। अगर आज की छांव मुझ पर पड़ गई तो मेरे विवाह का तो सत्यानाश हो जाएगा ना। हाँ नहीं तो। <laughs> अगले पल चिंघाड़ पड़े राजा विक्रम सिंह। महामंत्री, अगर सेनापति ने तुरंत बहानेबाजी नहीं छोड़ी तो नगर से कोई खोजा पकड़ कर लाइए और उससे उसका विवाह कर दीजिए। क्षमा चाहिए महाराज, क्षमा दान कीजिए। मैं अभी बहानेबाजी छोड़कर क्षमा को पकड़ता हूँ, मेरा मतलब फलों को पकड़ लेता हूँ। बोलो द्विअर्थी वाक्य का प्रयोग करने की कला से माहिर सेनापति की जय। ओह, अब समझ में आया कि तब से इस कक्ष में दुर्गंध कहाँ से आ रही है। वो इस मोटे के पाँवों से आ रही है। इस वक्त तो भीष्म गंध मेरे नाक में घुसी रही है, कहीं मैं बेहोश ना हो जाऊं।
थोड़ी देर बाद जब विक्रम सिंह ने काढ़ा पिया, काढ़ा पीते ही मेरा रोग तो और भी बढ़ गया वैद्य जी। और काढ़ा मेरी खोज और करा मेरी खोजे से शादी। <laughs> ऐसा कुछ तो होना ही था। बांकेलाल सबसे पीछा छुड़ाकर कक्ष में पहुंचा। बाहर निकलो रंग बिरंगी पक्षी और बताओ कि कौन हो तुम। बांकेलाल को दिखने लगा एक राजकुमारी का अक्स। मैं दिव्य लोक की राजकुमारी दिव्यांका हूँ। बहादुर युवक वह आग का गोला जादूगर बा जादूगर जादूगर बा जादूगर बाबा ने मुझे कैद करने के लिए भेजा था। तुमसे टकरा कर वो बेकार गया, वरना वो मुझे कैद करके ही रहता। जादूगर बाम्बा, हाँ जादूगर बाम्बा, उसी ने मुझे पक्षी बा, पक्षी बनाया हुआ है। जादूगर बाम्बा, ए मेरे गुलाम कौवे कंगू, ये तो बता इस संसार में सबसे खूबसूरत कौन है? ये तो पता नहीं, पर सबसे बदसूरत कौन है ये बता ये बता देता हूँ, वो तू है मेरे आका। खामोश। राजकुमारी दिव्यांका एक बार जादूगर बा जादूगर बाम्बा के इलाके में भ्रमण भ्रमण कर रही थी। जैसा सुना था वैसा ही पाया। यह स्थल तो वाकई अत्यंत सुन अत्यंत सुंदर एवं मनोरम है। ओह सुंदर, इतनी सुंदर लड़की तो मैंने आज तक नहीं देखी। काश मैं भी सुंदर युवक होता तो। कौवा जा पहुंचा आका के पास। आका आका, मुझे अपने जादू से मानव बना दो। क्यों बे काले कौवे, तो मानव क्यों बनना चाहता है? मानव तो बड़ा नया नालायक होता है। मैंने अभी अभी एक दिव्य सुंदरी को आपके इलाके से गुजरते देखा है। जब से उसे देखा है तब से इस कौवे का दिल तोते तोते हो गया है। आप मुझे मानव बना दो ताकि मैं उससे विवाह कर लूं। थोड़ी देर बाद जब दिव्यांका वहां से गुजरी तो बा, बाबा का दिल भी कुछ कर गुजरा। क्यों बे कौवे, तू बाघ यंत्र क्यों बजाने लगा? बाघ यंत्र बजाए मेरी जूती। और आका, तुम्हारी टपकती लार को देखकर तो मुझे तुम्हारी नीयत पर शक हो रहा है। काले मुंह वाले आका, तेरा मुंह और भी काला। बहु समान सुंदरी पर बुरी नजर मत डाल। हर पल तेरी राहों में, निगाहों में, पनाहों में आऊंगा, खो जाऊंगा, एक दिन तेरा हो जाऊंगा। मुझे ऊपर से नीचे नीचे तक गौर से देखो सुंदरी, तुम भी मेरे प्रभावशाली व्यक्तित्व पर मोहित हो गई ना। दरअसल भगवान ने मेरा रूप गढ़ने के बाद सुंदर सुंदर रूप गढ़ने वाले सांचे को तोड़ डाला था।
पिता, इन पर गलती से काले रंग का डिब्बा आ गिरा। मुंह तो काला हुआ ही, मुंह भी टेढ़ा मेढ़ा हो गया। चुपकर नमक हराम कौवे। अरे वो तो जाने लगी, शर्मा गई क्या? आका, मेरे मुंह से अपनी और पोल मत खुलवाओ। जो बरसों मेरी पलकों में था तू वही ख्वाब है, सुंदरी ये तो बताती जाओ तुम्हारा क्या जवाब है। पहले ये बता नागफनी के झुके हुए पौधे, तू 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 खोते दा पुत्र है या खच्चर दा पियो। अगर मैं जल्दी में ना होती तो तुम्हें जवाब के बजाय कुछ और ही देती। कुछ और देने से सुंदरी का मतलब दो ही चीज़ों से हो सकता है आका, या तो वो तुम्हारे काले चेहरे पर पांच लाल निशान देती या फिर दर्पण देती, जिसमें अपनी शक्ल देखने के बाद या तो आप सुंदरी से विवाह का अपना इरादा सुधार लेते या फिर शर्म के मारे नरक सिद्धार जाते। चुप कर कोयले की पोटली। और इस काले कौवे के सामने क्या मेरा रंग गोरा नहीं? आका, नरक में तुम्हारे लिए एक जगह बची है, कम से कम उसे तो मत गवाओ। बाम्बा फिर जा खड़ा हुआ दिव्य सुंदरी के सामने। सुंदरी, त्रिउतम हवा के झोंके में भी स्वयं के शरीर को जमीन पर टिकाए रखता हूँ, क्या ये मेरे अदम में शक्तिशाली होने का सबूत नहीं है? इससे पहले कि बाम्बा अपनी बकवास रूपी प्रशंसा को आगे भी जारी रखता, एक प्रचंड गुस्सा आ लगा उसके थोपड़े पर। पहले गुस्से ने उसके बचे हुए एकाध दांतों में से एक को एक और को तोड़ डाला और दूसरे गुस्से ने बाम्बा को पहुंचा दिया वृक्ष के ऊपर। भ्राताओं, आप चारों? हाँ बहना, हमें पता था कि ऐसे सड़क छाप मजदूर तुम्हें छेड़ने से बाज नहीं आएंगे, इसलिए हम तब से ही तुम पर नजर रखे हुए थे जब से तुम भ्रमण पर निकली थी। हमारा एक एक गुस्सा इसे अपनी उम्र का एक एक दशक याद दिला देगा। और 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 लंपट बुढ़े जादूगर बम्बा और सुंदरी के चार भीमकाय भाइयों के बीच मुकाबला शुरू हो गया है। सुंदरी के पहले भाई ने बाम्बा को घुमाकर गेंद की तरफ फेंक दिया है। दूसरा भाई तैयार है और तैयार है उसका मोटा मुगद्दर भी। सुंदरी के भाई ने अपने शक्तिशाली प्रहार से बाम्बा को खदेड़ दिया है। सीमा रेखा के बाहर अपने कड़कड़ाहट की जो मीठी आवाज़ सुनी वो बाम्बा की हड्डियों के कड़कड़ाने की आवाज़ है। कर। इससे पहले कि बाम्बा सीमा रेखा के बाहर जाता, तीसरे भाई ने कुश, कुशल क्षेत्र रक्षक की तरह उसे पकड़ लिया और फेंक दिया है चौथे भाई की ओर। बाम्बा चौथे भाई के फौलादी सीने से टकराया और धीरे धीरे नीचे जमीन पर पड़ा धूल चाट रहा है। लगता है बाम्बा अब उठेगा नहीं, उठ जाएगा।
सुंदरी अपने चारों भाइयों के साथ जा रही है। उल्लू का ठप्पा, खोते का खर्र, अक्ल का शकल का दुश्मन, गधे के दुम। ठहरो। बासी काढ़ी में फिर उबाल आया। जादूगर बाम्बा फिर से उठ खड़ा हुआ। अब पता चलेगा तुम्हें सुंदरी की जादू, अब पता चलेगा तुम्हें सुंदरी कि जादूगर बाम्बा कंचे की तरह खेलने वाली चीज़ नहीं है। ये क्या बाम्बा जादुई शक्तियों का प्रयोग कर रहा है? किसी भी साफ सुथरे खेल में जीत ना पाने पर बेईमानी करना बाम्बा की प्राचीनतम बुरी आदतों में से एक है। इसकी तो देख बाम्बा का जादू। बाम्बा की जादुई किरणें सुन सुंदरी के भाइयों भाइयों से एक एक कर टकराई और अगले पल चारों भाई त्रिशूल में बदल गए। ये क्या किया तुमने? मेरे भाइयों को ठीक कर दो, वरना अंजाम ठीक ना होगा। जादूगर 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 दिव्यांगा को उड़ाकर ले गया, ले आया पृथ्वीलोक। ये त्रिशूल पृथ्वीलोक में जाकर कहाँ गड़ा है, ये तुम कभी नहीं जान पाओगी। त्रिशूल को बाहर निकालने पर तुम्हारे चारों भाई असली रूप में आ तो जाएंगे, पर त्रिशूल को बाहर निकालने का वाला, पर त्रिशूल को बाहर निकालने वाला तत्काल मौत को प्राप्त हो जाएगा। अब मैं तुम्हें पक्षी बनाकर अपने पास कैद रखूंगा। <laughs> मुए सत्यानाशी नासपीटे बाम्बा, तेरा बेड़ा गर्क हो, नरक की आग में झोंके भगवान तुझे। सुंदरी ने कितनी अच्छी बात कही, बाम्बा की उम्र भी उसे लग जाए। और बाम्बा ने दिव्यांका को पक्षी बना लिया। मुझसे विवाह करने के लिए तैयार हो जाओ सुंदरी, मैं तुम्हें फिर से मानवीय बना दूंगा। कभी नहीं। पर उसी रात किसी अज्ञात मददगार ने दिव्यांका को उस कैद से आज़ाद करवा दिया और ये भी बता दिया कि उसके भाई त्रिशूल के रूप में कहाँ गड़े थे। बाबा तुम्हें फिर से कैद करा, बाम्बा तुम्हें फिर से कैद करने के लिए जादुई आग का गोला भेजेगा। वो सिर्फ तुम्हें कैद करने के लिए तुम्हारा पीछा करेगा। तुम उससे किसी तरह बचकर रहना। उस अज्ञात और रहस्यमयी मददगार के कारण मैं पृथ्वीलोक में तो आ गई, लेकिन पक्षी रूप में मैं अपने भाइयों को आज़ाद कैसे करा सकती हूँ? किसी और की सहायता भी नहीं ले सकती, क्योंकि त्रिशूल निकालने वाला तत्काल मारा जाएगा। मैं किसी भी मृत्यु, मैं किसी की मृत्यु का पाप अपने सिर पर नहीं ले सकती। जल्दी से कोई उपाय बताओ बहादुर युवक, वरना अपने भाइयों की जान बचाने के लिए मुझे उस दुष्ट से विवाह करना होगा। इतनी देर तक दिव्यांका की राम बहा इतनी देर तक दिव्यांका की राम कहानी सुनने के बाद माँ के उसमें अपनी मतलब की बात ना ढूंढ निकाले तो।
उसे योजना विशेषज्ञ बांकेलाल कौन कहे। तुम्हारी समस्या का समाधान है मेरे पास। हमारे महाराज विक्रम सिंह एक भयानक लाइलाज जानलेवा रोग रोग से ग्रस्त हैं। कुछ ही दिनों में उनकी मृत्यु हो जाएगी। इस वक्त प्रत्येक क्षण वो मृत्यु से भी मृत्यु से भी बदतर जीवन जी रहे हैं। यदि वो त्रिशूल बाहर निकाल ले तो इस पुण्य कार्य से उन्हें मुक्ति मिल जाएगी और तुम्हें तुम्हारे चारों भाई मिल जाएंगे और मुझे मिल जाएगा विशालगढ़ का राज सिंहासन। दिव्यांका, आज रात्रि को मैं तुम्हारा ये काम पूरा करवा दूंगा, क्योंकि मेरी शैतानी खोपड़ी सोच चुकी है कि अब मुझे क्या करना है। कक्ष से बाहर निकलते ही वो मारा पापड़ वाले को, अब तो मोटा मरा, पक्का मरा। एक रात तक चल दी थी बाकेले अपनी चाल। खुसुर फुसुर। रात गहराते ही मेरे प्यारे बाकू बाकू ने कहा था कि चुपचाप बिना किसी को बताए वन में पहुंच जाऊं, वहां मुझे तो वहां मुझे वो कोई तरीका बताएगा इससे कि मेरा रोग ठीक हो जाएगा। विक्रम सिंह महल से बाहर निकल गया। आए, मैं इतनी आसानी से बाहर निकल आया और किसी ने मुझे देखा तक नहीं। देखूं तो क्या चक्कर है। विक्रम सिंह ने पहरेदारों को छिपकर देखा तो आए, दोनों कमबख्त पहरेदार तो गहरी निंद्रा में सो रहे हैं। विक्रम सिंह के पूरे तन बदन में आग लग गई और हम गलतफहमी पाले बैठे हैं कि विशालगढ़ के प्रहरी बड़े सक्रिय रहते हैं। प्रचंड क्रोध में भरकर विक्रम सिंह ने एक गुस्सा जड़ दिया किसी प्रहरी को, नुक्के तोड़ डालूंगा। अचानक जैसे विक्रम सिंह सोते से जगा। ओह, हमें तो चुपचाप यहाँ से निकलना था, क्रोध में ये क्या कर दिया हमने। ओह, लगता है कि इस दमगू रोग ने हमारे पूरे शरीर के साथ साथ हमारे दिमाग का भी बेड़ा गर्क कर दिया है। परंतु अगले ही पल विक्रम सिंह के आश्चर्य का ठिकाना ना रहा, लेकिन थप्पड़ खाकर जमीन पर गिरने के बावजूद पहरेदार गहरी निद्रा की आगोश में ही है और दूसरे पहरेदार के कान में भी जू तक नहीं रेंगी है। यही अवसर है, चुपचाप निकल लेता हूँ यहाँ से। लेकिन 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 निंद्रावती के दोनों सपुत्रों को कल राज दरबार में ज़रूर जगाऊंगा और लगाऊंगा बारह बारह कोड़े। इस कहानी को यही खत्म करते हैं। इसके आगे कहानी पढ़ेंगे इसके पार्ट टू में। तो मिलते हैं इसके दूसरे पार्ट में, तब तक के लिए बाय। वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना और जहां इस वीडियो की ज़रूरत हो वहां इसको शेयर ज़रूर कर देना और मेरे दूसरे चैनल डिवाइन टेक्नोलॉजी और टॉप टेन पिटारा को ज़रूर से सब्सक्राइब कर देना। उस पर मैंने काफ़ी सारे वीडियोज़ को अपलोड किया है और आने वाले दिनों में भी अच्छे अच्छे वीडियोज़ को अपलोड करूँगा। ओके, तो प्लीज़ जा कर के देखो वीडियो कैसी है और आ, उसको अगर अच्छी लगे तो शेयर कर देना और कम से कम एटलीस्ट सब्सक्राइब कर सपोर्ट तो कर ही सकते हो। तो जाओ करो हमें support. Okay, thanks for watching my videos.